भारतीय जनता पार्टी के बिशन सिंह चुफाल को इस विधानसभा क्षेत्र से कोई हरा नहीं पाया है आज तक। हम बात कर रहे हैं डीडीहाट की, तैंतालीस नंबर की विधानसभा सीट है ये, और 2002 में उनसे हारे हैं घनश्याम, उत्तराखंड क्रांति दल से लड़ रहे थे, दूसरे स्थान पर रहे। 2007 में उन्होंने हराया यहाँ से हेमपंत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से वो लड़ रहे थे, और 2012 में उन्होंने फिर से यहाँ से कांग्रेस से रेवती जोशी को हराया है, और 2017 में कांग्रेस को तीसरे नंबर पर धकेल दिया। किशन भंडारी ने निर्दलीय लड़े, दूसरे स्थान पर आए और तीसरे स्थान पर रहे कांग्रेस के प्रदीप सिंह पाल। कोई ज़्यादा अंतर नहीं रहा हार जीत का 2017 में। यहाँ पे 14,000, 15,000, 17,000 वोटों का ही खाली हार जीत तय हुई है इतने वोटों से। और 2022 की ताज़ा समीकरणों के लिए चलते हैं पंकज जी के पास।
2022 का ये चुनाव बहुत रोचक यहाँ पे बना हुआ है, कांटे की टक्कर यहाँ पे देखने को मिल रही है। लेकिन अभी हम प्रत्याशी की बात करें तो सात प्रत्याशी यहाँ पे चुनावी मैदान में है। भाजपा से यहाँ पे एक बार फिर बिशन सिंह चुफाल को प्रत्याशी बनाया गया है। कांग्रेस ने एक बार फिर प्रदीप सिंह पाल जो पूर्व प्रत्याशी थे उनको अपना प्रत्याशी घोषित किया है। इसके अलावा यहाँ पर आम आदमी पार्टी ने दीवान सिंह मेहता को अपना प्रत्याशी बनाया है। उत्तराखंड क्रांति दल ने गोविंद सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया है। समाजवादी पार्टी ने सुरेंद्र सिंह गुरंग को यहाँ पे प्रत्याशी बनाया है। दो निर्दलीय प्रत्याशी भी यहाँ पे अपने भाग्य भाग्य आजमा रहे हैं, अनिल सिंह और किशन भंडारी। अब अगर हम बात करें यहाँ पे टक्कर की तो यहाँ पे त्रिकोणीय मुकाबला यहाँ पे देखने को मिल रहा है, भाजपा, कांग्रेस और तीसरे तीसरा कोण जो बना रहे हैं वो निर्दलीय प्रत्याशी किशन सिंह भंडारी यहाँ पे बना रहे हैं। तो सीधी सीधी टक्कर है विशन सिंह चुफाल, प्रदीप सिंह पाल और किशन सिंह भंडारी के बीच में। अगर हम 2017 के चुनाव की बात करें तो यहाँ पे भी इन तीनों के बीच में टक्कर देखने को मिली थी, त्रिकोणीय मुकाबला हुआ था यहाँ पर और पहले नंबर पे चुफाल जी रहे थे और दूसरे नंबर पर किशन सिंह भंडारी रहे थे और उन्होंने तीसरे नंबर पे यहाँ पे महेंद्र सिंह पाल को कर दिया था। तो कहीं ना कहीं ये टक्कर और रोचक हो गई इस बार। पिछली बार मोदी लहर था, उसके बावजूद भी यहाँ पे चुफाल जी केवल दो हज़ार तीन सौ अड़सठ वोटों से यहाँ पे किशन सिंह भंडारी को हराया। तो इस बार ये मुकाबला और कड़ा होता दिख रहा है और, और ज़्यादा रोचक होता दिख रहा है कि पाँच बार के लगातार विधायक रहे विशन सिंह चुफाल क्या इस बार अपनी सीट बचा पाएंगे या नहीं बचा पाएंगे, ये दो ये दस मार्च को पता चलेगा।
मतदान प्रतिशत भी बढ़ा है इस बार। पिछली बार इकसठ दशमलव शून्य तीन प्रतिशत मतदान इस विधानसभा सीट पर हुआ है और इस बार ये चौंसठ प्रतिशत पहुंच गया है। तो वही तीन सूरमा हैं जो 2017 में आमने सामने थे, वही तीन इस बार 2022 में भी मौजूद हैं। और किशन भंडारी ने बहुत ही अद्भुत प्रदर्शन यहाँ करते हुए 2017 में दूसरा स्थान अपने लिए सुरक्षित कर लिया था और कांग्रेस को उन्होंने तीसरे नंबर पर धकेल दिया था तकरीबन 500 के आसपास वोटों के मार्जिन से। तो बहुत ही कांटे की टक्कर जैसी स्थिति है, कहना मुश्किल है कौन इन तीनों में से जीत पाएगा।
बिल्कुल, अगर हम किशन सिंह भंडारी की बात करें तो वो कभी भाजपा में हुआ करता थे और भाजपा से बागी होकर 2017 में उन्होंने यहाँ पे निर्दलीय चुनाव लड़ा है और वो पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष भी हैं और एक चुनाव का अनुभव तो अब उनको हो ही गया है। इस बार उनको उनका दूसरा चुनाव होता है, कहीं ना कहीं ये अनुभव उनका जरूर काम आएगा। और जिस तरीके से हम देखने को देख रहे हैं कि जिस ये वोट परसेंट भी लगातार बढ़ा, तो कहीं ऐसा ना हो कि उनके पक्ष में हो, क्योंकि पांच बार से लगातार विधायक यहाँ पे चुफाल जी रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एंटी इनकम्बेंसी तो यहाँ पे बनती है। और जिस तरीके से लगातार
जी, और इस एंटी इनकम्बेंसी का फायदा उठा करके अगर किशन भंडारी यहाँ से जीत जाते हैं तो जैसा कि इस प्रदेश का राजनीतिक इतिहास रहा है, भारतीय जनता पार्टी उन्हें अपने यहाँ से टिकट दे देगी। बिशन सिंह चुफाल को हो सकता है शायद।
बिल्कुल। और अगर अगर मैं 2002 से बात करूं यहाँ पे, तो चुफाल जी का जीतने का सबसे बड़ा कारण है कि यहाँ 2002 से लगातार त्रिकोणीय मुकाबले देखने को मिले और जिसका सीधा फायदा यहाँ पे चुफाल जी को हुआ। अभी एक प्लस पॉइंट यहाँ पे ये दिख रहा है। 2002 में और 2007 में यहाँ पे कांग्रेस के साथ तीसरा मोर्चा बनाया था यूकेडी ने, और 2012 के इलेक्शन में यहाँ बीजेपी से बागी वे जगजीवन कन्याल ने यहाँ पे बसपा से लड़े थे और उन्होंने यहाँ पे तीसरा मोर्चा बनाया था। और 2017 में यहाँ पे किशन भंडारी ने यहाँ पे भाजपा कांग्रेस के साथ तीसरा मोर्चा बनाया था, जिसमें जिन मोर्चों में सीधे सीधे चुफाल जी को फायदा हुआ। लेकिन इस बार कहीं ना कहीं कड़ी टक्कर है, क्योंकि पिछले बार और इस बार में बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी हैं। क्योंकि हम देखते आए हैं, मैं खुद इस क्षेत्र में गया हूं, तो किशन सिंह भंडारी यहाँ पे लगातार सक्रिय दिखे हैं और चुफाल जी भी भले मंत्री पद उनको मिला है, लेकिन इस बार देखना होगा कि गुरु चेले की लड़ाई में कौन जीतता है।
जी, बिशन सिंह चुफाल के लिए सिर्फ अपनी सीट बचाना ही एक कवायद नहीं है, बल्कि अगर ये हार गए तो इसकी भी प्रबल संभावनाएं हैं कि भारतीय जनता पार्टी अपना झंडा उनके हाथ में से लेकर के किशन भंडारी के हाथ में थमा दे यहाँ।
बिल्कुल।
ऐसी स्थिति में विशन सिंह चुफाल के लिए बहुत ही दुविधा वाली स्थिति बन जाएगी कि इस सीट से निर्दलीय लड़ें या किसी दूसरे सीट से भारतीय जनता पार्टी का झंडा उठाकर चलें। कांटे की टक्कर जैसे त्रिकोणीय मुकाबले की परिणति क्या होगी, ये हम सबको दस मार्च को पता लगेगा। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।